मन्जिल की ओरे, एक असली कहानी जिन्दगी में कभी कभी ऐसे पलाते हैं जब हर कोना अंधिरों से घिरा होता है लेकिन अगर इंसान में होसला हो तो हर मुश्किल को आसन से पार किया जा सकता है ये कहानी है एक ऐसे आम इंसान की जिसका नाम रोहान था रोहान एक छोते से गाउं से था पर उसके दिल में बड़े सपने थे रोहान के लिए सपनों का सफर शुरू होता है जब उसने अपने गाउं से बाहर पढ़ने के लिए फैसला किया उसके सपनों में एक बड़ा बिजनेसमेन बनने की ख्वाहिश थी लेकिन रस्ते में अनिक चैलेंजस थे पर रोहान ने हार नहीं मनी उसने अपने सपनों की मंजिल की औरे कदाम बढ़ाया शुरूवत की कोशिश उसकी कोशिशों में उसने एक छोता सा दुकान खोला नुकसन हुआ और वो अल्मोस्ट बिखार गया लेकिन रोहान नहार नहीं मनी उसने अपने आपको संभाला और फिर से नई शुरुवात की फिर से उतना उसने अपने बिजनेस में कुछ नए तरीके अपनाए नए आइडियाज निकाले और अपने कस्टमर्स को फिर से जीत लिया उसकी हिम्मत और लगन ने उसे सफालता की बुलंदियों तक पहुंचाया सपनों की मनजिल आखिर में रोहन का सपना पूरा हुआ उसने अपने छोते से गाउं से निकल कर बड़ा बिजनेस में बनने का सफर तै किया उसकी कहानी ने दिखाया कि असली जीत उस इनसान की होती है जो हार नहीं मानता जो हिम्मत से खड़ा रहता है और अपने सपनों की मनजिल की ओरे बढ़ता है मनजिल की ओरे एक असली कहानी हमें ये सिखाता है कि जिन्दगी में छोटी बड़ी मुश्किलें आती रहती हैं लेकिन अगर हमारे अंदर होसला है तो हम हर मुश्किल को पार कर सकते हैं सपनों की मनजिल तक पहुंचने में हिम्मत और महनत का होना जरूरी है मनजिल की ओरे एक असली कहानी जिन्दगी में कभी कभी ऐसे पलाते हैं जब हर कोना अंधिरों से घीरा होता है लेकिन अगर इनसान में होसला हो तो हर मुश्किल को आसन से पार किया जा सकता है ये कहानी है एक ऐसे आम इनसान की जिसका नाम रोहान था रोहान एक छोते से गाउं से था पर उसके दिल में बड़े सपने थे रोहान के लिए सपनों का सफर शुरू होता है जब उसने अपने गाउं से बाहर पढ़ने के लिए फैसला किया उसके सपनों में एक बड़ा बिजनेसमेन बनने की ख्वाहिश थी लेकिन रस्ते में अनिक चैलेंजिस थे पर रोहान ने हार नहीं मनी उसने अपने सपनों की मंजिल की औरे कदाम बढ़ाया शुरूवत की कोशिश उसकी कोशिशों में उसने एक छोता सा दुकान खोला शुरूवत में मुश्कील थी लेकिन रोहान ने कभी भी असानी से हाथ नहीं उठाया उसने अपने दुकान में मेहनत से काम किया और अपने कस्टमर्स को अच्छी सेवा दी आफ़त का समना एक दिन जब सब कुछ थिक चल रहा था अचानक एक बड़ा सा आफ़त आया उसकी दुकान को नुक्सन हुआ और वो अल्मोस्ट बिखार गया लेकिन रोहान ने हार नहीं मनी उसने अपने आपको संभाला और फिर से नई शुरुआत की फिर से उतना उसने अपने बिजनस में कुछ नए तरीके अपने, नए आइडियाज निकाले और अपने कस्टमर्स को फिर से जीत लिया उसकी हिम्मत और लगन ने उसे सफालता की बुलंदियों तक पहुंचाया सपनों की मनजिल आखिर में रोहन का सपना पूरा हुआ उसने अपने छोते से गाउं से निकल कर बड़ा बिजनस में बनने का सफर तै किया उसकी कहानी ने दिखाया कि असली जीत उस इनसान की होती है जो हार नहीं मानता जो हिम्मत से खड़ा रहता है और अपने सपनों की मनजिल की ओरे बढ़ता है मनजिल की ओरे एक असली कहानी हमें ये सिखाता है कि जिन्दगी में छोटी बड़ी मुश्किलें आती रहती है लेकिन अगर हमारे अंदर होसला है तो हम हर मुश्कील को पार कर सकते हैं सपनों की मनजिल तक पहुंचने में हिम्मत और मेहनत का होना जरूरी है